जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। तीन बज के छत्तीस मिनट और मार्केट अभी अभी बंद हुआ है छः मिनट पहले। तो सबसे पहले DISCLAIMER, DISCLAIMER देख लीजिए, इसको पढ़ना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिलो the title लिखा हुआ रहता है, इसको पढ़े बिना आप मेरा वीडियो मत देखिए, आपसे गुजारिश, आपसे विनती है। अब आ जाइए सीधा मार्केट के, पहले तो मैं स्क्रीन को दिखाता हूँ। तो आज आपने एक चीज़ नोट किया कि जो लेवल मैंने 230 से 260 का दिया उसके ऊपर मार्केट की कोई ताकत नहीं हुई निकलने की। लेकिन अब कल के लिए नहीं है ये, आज का हाई कितना बना 250, आज का लो कितना बना 161। और ये लो कब बना मालूम है दोस्तों? 250 का हाई बनने के बाद बना है, यानी कि दो बज के पैंतालीस मिनट पे ये लो बना। मैंने आप लोग को आज क्या बोला, आज अगर आपको शॉर्ट करना भी है तो 230 से 250 के बीच प्रॉफिट भी बुक करिए, यहाँ शॉर्ट करोगे 50 पॉइंट ऊपर का स्टॉप लॉस डालिए। तो पूरे दिन में लो नहीं तोड़ा, लेकिन 2.45 को लो तोड़ के दिखाया, मैं दिखाऊंगा अभी। लेकिन फ्यूचर्स का लो इंटैक्ट था, फ्यूचर्स में जो लो था वो इंटैक्ट था। तो ये आज का हाई है, ये आज का लो है, और लास्ट ट्रेड हो रहा है 233 पे, मतलब क्लोजिंग आई होगी 233, सॉरी, हाँ, तो बहुत बड़ी क्लोजिंग है। तो पहले मैं आपको वो सबूत दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, ये कल की, कल की लास्ट ट्रेड थी, ये वाला, ये 5 मिनट की कैंडल स्टिक है सारी की सारी, 2 दिन की 5 मिनट वाली कैंडल स्टिक। तो ये कल की लास्ट कैंडल थी जिसमें 101 पे क्लोज हुआ, लास्ट कैंडल 5 मिनट वाली। मैं, मैं एग्जैक्ट क्लोजिंग नहीं बता रहा हूँ, 5 मिनट वाली कैंडल की क्लोजिंग बता रहा हूँ, 101। आज पहली 5 मिनट की कैंडल सीधा 17,177 पे खुली, 203 का हाई बनाया, 204 का पहला, और 163 का जो लो था, ये देखिए पहला कैंडल में ही आज का लो बना 163, ये वाला लो ठीक 2.45 को कटा, 2.45 को ये नया लो बना, this was the new low. यानी कि मार्केट ने मेरी रेंज को इज्जत दिया। मैंने आपको बोला था 230 से 250, तो आज दिन भर इसकी ताकत नहीं हुई 250 को भी क्रॉस करने की, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि कल नहीं करेगा। तो सुबह पहला कैंडल में 163 का लो था, लास्ट में 245 को आपको 161 का लो बनाया, आप देख सकते हो। लेकिन फ्यूचर्स का जो लो 160 का था ये सुबह का ही है, ये चेंज नहीं हुआ।
लेकिन यहाँ पे आया था 166 तक आया था, आप चेक कर सकते हो। तो आपने अगर शॉर्ट किया तो आपको 90 पॉइंट मार्केट ने दिए, 90 पॉइंट। और मैंने जो जो बातें बोली सब कुछ सही होगी, मार्केट कोई मंदी नहीं हुआ, 90 पॉइंट आपको मिले फिर भी, लेकिन टाइमली एक्शन लेना था क्योंकि ये रुका नहीं। ये 2.45 और 2.50 को सीधी ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया, ये 2.50 वाली कैंडल में सीधा ऊपर गया, फिर 3 बजे तक तो ये वापस उन्हीं लेवल से पहुंच गया। ठीक है, तो ये तीन कैंडल आपको गिरावट की मिली लाइन से, 2.35, 2.40 और 2.45, ये 5-5 मिनट की तीन कैंडल गिरावट आई थी, जहां हमने 161 का नया लो बनाया। लेकिन 2.50 को ऊपर गया, फिर 2.55, 3 और 3.5 तक तो वापस 240 पर पहुंच गया। लेकिन आपको बढ़िया मौका मिला 70-80 पॉइंट। तो हमारे लेवल्स का एक <coughs> एक्यूरेसी आपने देखा। अब आ जाते हैं कल की बात करते हैं। तो दोस्तों वो सारे लोग को अब समझ में आया कि मैंने इस दिन क्यों बोला था बॉटम बन गया एक बार, एक बार। और ये 200 EMA आपके लिए लॉलीपॉप दिखा रहा है। ये सब आपको ज़रूर याद होंगे अगर आप मेरा वीडियो अगर 10 दिन से भी देख रहे हो तो। ये लॉलीपॉप है आपके लिए। मैंने बोला था, 100 बार रिपीट किया था उसी दिन। और यहाँ से आप कहाँ पहुँच गए? आप लगभग 250। और इस दिन एग्जैक्टली मैंने बोला था 230 का मेरा पहला टारगेट है इस सीरीज का, और दूसरा टारगेट है 430। ये दो टारगेट मैंने दिए थे इस पूरी सीरीज के लिए। कहाँ दिए थे? 17,480 के लेवल पे, जबकि 17,410 का लो बना है, सोलह हजार, सॉरी, सोलह चार सौ अस्सी के लेवल पे। आप चाहो तो वीडियो को भी चेक कर सकते हो। तो 230 वाला तो मेरा टारगेट पूरा हो गया, पहला टारगेट। दूसरा टारगेट 430 है, अरे नहीं भी आया 350 तो आएगा। चलिए यहाँ से खींचा, यानी 1000 पॉइंट आपको लगभग मार्केट दे रहा है, 800 दे चुका है। कितने दिन में? जो मंडे वाला दिन भी गिन लूँ तो 2, 2 4, 2 6, 6 दिन में आपको 800 पॉइंट मिल गए। खाली मैं इस जगह रॉन्ग था, जब फ्राइडे के बाद मैंने बोला था मंडे को ऊपर आएगा तो मंडे को, तो भैया उसका पूरा मैं हर एक दिन आपको डॉट लेवल दिए, डॉट। अब कल क्या होगा? अब कल के लिए हम यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि मामला यहाँ पे अब डेंजर होने वाला है।
ये बड़ा टारगेट है इसका, जो मेरा इस सीरीज का भी टारगेट है 400, लेकिन इसके ऊपर निकल गया तो भाई साहब आप साढ़े छः सौ, सात सौ भी देख सकते हो, ठीक है। और एक और ट्रेंड लाइन बनाएंगे हम ऐसी, इसके हिसाब से मार्केट कल इस जगह भी रेजिस्टेंस ले सकता है। ये क्या है लेवल 260, वही लेवल सेम, लेकिन मुझे लगता नहीं अब कल 260 कोई इज्जत देगा। आज 250 का हाई बना है तो कल आपको अगर शॉर्ट करना भी तो मार्केट को 400 के करीब जाने दीजिए, उसके बाद ही शॉर्ट करिए, वरना अपना प्रॉफिट बुक करके शांत बैठे रहिए, मत खेलिए। 260 को पार किया तो फिर 400 की तरफ ही जाएगा ये, ये भी लिख लीजिए आप लोग, भले ही परसों तक जाए एक्सपायरी तक, ठीक है। और मैं एक्सपायरी तक मार्केट में तेज़ी में ही हूँ, एक्सपायरी तक। उसके बाद 31 तारीख को मैं पर्टिकुलरली बियरिश रहूँगा, क्योंकि फ्राइडे फैक्टर रहेगा। क्या रहेगा? एफ आर वाई वाला फैक्टर रहेगा। तो मुझे लगता है 31 तारीख एक घमासान मंदी भी आ सकती है एक दिन के लिए, एक दिन के लिए, ठीक है। लेकिन म्यूचुअल फंड वाले संभालने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उनकी क्लोजिंग 31 की है, नॉट 30 की, ठीक है। अब देखिए मार्केट क्या किया, ये हाई ये लो, अब ये लोअर हाई लोअर लो, ठीक है, लोअर हाई लोअर लो, ठीक है। कब मार्केट पता चलेगा कि आपको तेज हो गया? जब इस वाले हाई को तोड़ने की ताकत रखता है, तभी मार्केट तेजी में गया, वरना अभी भी मार्केट एक्चुअल में बियर्स के हाथ में है। आपको फिर से समझाता हूँ, देखिए ये हाई था और ये लो बना, अब दूसरा वाला हाई लोअर हाई बना, मतलब इस हाई से ये वाला हाई नीचे बना एंड लोअर लो, ठीक है। फिर तीसरा हाई ये वाला बना, लोअर हाई, मतलब इस हाई से ये वाला हाई कमज़ोर बना एंड लोअर लो। अब अभी तक ये हाई बना। अब ये मार्केट तब तेजी में आ जाएगा जब हम इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे देंगे। किसके ऊपर? सत्रह चार सौ दस के ऊपर अगर क्लोजिंग आ जाती है तो फिर मार्केट ये ट्रेंड चेंज कर देगा। क्या कर देगा? ट्रेंड चेंज हो जाएगा। लेकिन कब चेंज होगा? जब 410 के ऊपर क्लोजिंग आएगी। आप लोग लिख लीजिए, याद नहीं रहेगा आपको। अगर नहीं आती है तो अभी भी मार्केट का ट्रेंड बियरिश है, बुलिश नहीं है। हमने बाई करके कमाया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट का ट्रेंड चेंज हो गया। ट्रेंड नहीं चेंज हुआ है। उसके कुछ कुछ कारण क्या क्या है? पहला कारण, आज भी 50 ईएमए की वैल्यू 347 है, जबकि उससे कम है बीस ई एम ए की वैल्यू 174, और उससे भी कम है दस ई एम ए की वैल्यू सत्रह हज़ार पिचासी, यानी कि 50 E M A is greater than the value of 50 E M A is greater than 20 as well as 10 E M A. It shows that in the, uh, 1 week और 1 month period the market is on the down side. एक महीने की अगर कोई पोजिशनल व्यू बना के खेलता है तो वो अभी भी शॉर्ट करके ही खेल सकता है। एक डेढ़ महीने के लिए अगर कोई खेलना चाहता है तो उसको शॉर्ट करके ही खेलना चाहिए पोजिशनली, लेकिन स्टॉप लॉस बड़े होंगे उसके, ठीक है। क्यों? क्योंकि 50 ई एम ए की वैल्यू ज़्यादा है 20 वाली से और 20 वाली की 10 से ज़्यादा। वही इसके विपरीत होता कि 10 वाले की वैल्यू 20 से ज़्यादा होती और 20 वाले की 50 से ज़्यादा होती, तो मैं आपको आज बोलता कि मार्केट अभी भी बुल ट्रेंड में है। लेकिन मीडियम टर्म में मार्केट बियरिश नहीं है। मीडियम टर्म में यानी कि 3 से 6 महीने का अगर आंकलन करते हो, 3 से 6 महीने का, तब बियरिश नहीं है। क्यों बियरिश नहीं है? क्योंकि आज भी 100 ई एम आई जो है वो 50 से नीचे है और 100 ई एम आई से नीचे 200 ई एम आई, ये तीन इन लाइन है। 50 से नीचे 100 है, 100 से नीचे 200 है, ये तीनों परफेक्ट है। यानी कि अगर आप 2-3 महीने का व्यू लेके चलते हो तो निफ्टी अभी भी बुलिश ट्रेंड में है, लेकिन अगर आप महीने डेढ़ महीने का लेके चलते हो तो निफ्टी एक बार बियरिश है। जो भी राइज आती है वो सेलिंग अपॉर्चुनिटी है। लेकिन हम लोग क्यों फंसे? हम एक लेवल पे सेल करेंगे, जैसे आज एक लेवल पे निकाला तो आपने देखा उसका कमाल, मार्केट ने भले ही आपको 90 पॉइंट दिया लेकिन दिया उस लेवल से, ठीक है। तो मार्केट ओवरऑल 3 से 6 महीने के पीरियड में अभी तक बियरिश नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आज भी 50 ई एम ए की वैल्यू 100 वाली से ज़्यादा है, ठीक है। क्योंकि 100 बड़ी हो गई ना, 100 बड़ी हो गई तो बड़ी वाले की वैल्यू कभी भी छोटी वाले से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ क्या हो गया, इस, इन दोनों छोटी वाली से बड़ी वाले की ज़्यादा है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ एक डेढ़ महीने के हिसाब से निफ्टी बियरिश है। 1 to one and half month अगर आप लेके चलते हो, अगर आपको ताकत है सौदा को 1 से डेढ़ महीना संभालने की, तो मैं आपको 16,000 स्क्रीन पर डेफिनेटली दिखाने का वादा करता हूँ, वादा करता हूँ, वादा 16,300 एटलीस्ट दिखाने का ऑलमोस्ट कंफर्म बोल सकता हूँ। लेकिन बीच में आपको ये भी झेलने पड़ेंगे, क्योंकि ये, ये क्लियर कट ये स्टोरी बताते हैं ई एम ए को। मैं रीडिंग, मैं इनसे बात करता हूँ, समझ में आया आपको? I talk with this E M A, I talk with this candlestick, that is the main खासियत मेरी, जो दुनिया का कोई दूसरा यूट्यूबर नहीं करता है। दुनिया का बोल रहा हूँ मैं।
तो मैंने आपको आज क्या समझाया, अगर आपका व्यू एक से डेढ़ महीने होल्डिंग का है तो आप सोलह तीन सौ आराम से देखने आपको स्क्रीन पे मिलेगा ही मिलेगा एट एनी कॉस्ट, ठीक है, क्योंकि ये क्लियर कट बता रहा है। लेकिन अगर आपका व्यू तीन से चार महीने का है तो आप कोई भी लेवल पे बाई करिए, आप ओवरऑल विनर रहोगे, ठीक है। मगर हम डे बाय डे चल रहे हैं, तो डे बाय डे ये क्या बोल रहा है कि कल इसको फिर से 260 एक के लिए रेजिस्टेंस है, उसके ऊपर निकला तो फिर ये सत्रह चार सौ तरफ भागेगा, ठीक है। लेकिन इस बीच में सबसे बड़ा हर्डल क्या आएगा, जो 50 ई एम ए की वैल्यू है वो लगभग 350 पे है, तो 350 से चार सौ का जोन है आपके लिए कल प्रॉफिट बुकिंग जोन। 350 से लेके 400, वहां पे जैसे आज मैंने प्रॉफिट बुक करने बोला, अगर आप कल लॉन्ग करते हो या लॉन्ग हो तो 350 से 400 का जोन प्रॉफिट बुकिंग जोन भी है, और वहां पे रिस्क टेकर जो है वो एनी, एनी क्लोज अबव 420 का स्टॉप लॉस डाल के क्लोज, क्लोजिंग बेसिस शॉर्ट भी ले सकता है। अब आज देखिए ये सब साढ़े तीन बजे ये सब बातें कर रहा हूँ, तीन उनचास हुई है अभी भी। BankNIFTY इसकी तो नानी ही मर गई है। इसकी क्या मर गई है? नानी। इसकी नानी क्यों मर गई है? क्योंकि इसका 200 EMA के ऊपर जाने के लिए कितना प्रयास हो गया। 200 EMA की वैल्यू कितने? 359। आज का हाई कितना है? 352। मतलब 200 EMA के ऊपर इसको क्लोजिंग आने के लिए पापड़ बेलने पड़ रहे हैं। और अब इसकी 200 EMA के बिल्कुल नज़दीक आ गया इसका 10 EMA भी, ठीक है। तो 375 के ऊपर जब तक ये क्लोजिंग नहीं दे तब तक इसमें तेजी बनती ही नहीं है। जब तक BANKNIFTY 375 के ऊपर या तो आधा घंटा टीके नहीं, या आधा घंटा टीके नहीं, या फिर क्लोजिंग नहीं दे, तब तक इसमें तेजी बिल्कुल भी नहीं बनती है। इसका आज भी टारगेट आ रहा है तैंतीस पाँच सौ का। कितना आ रहा है? तैंतीस पाँच सौ का कंफर्म टारगेट आ रहा है इसका। लेकिन अगर ये किसी भी कारण से 375 के ऊपर, 35, 375 के ऊपर टिक गया और क्लोजिंग दे दिया तो फिर मामला इस तरफ आ जाएगा छत्तीस पाँच सौ।
ठीक है, तो अभी भी ये 200 EMA के नीचे कितनी क्लोजिंग दे चुका है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सातवीं क्लोजिंग है। लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि कल ये किसी भी कारण से इस लेवल के ऊपर निकलेगा, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी ये तीन धक्के इस, इस लाइन को मार चुका है 200 EMA के। क्लोजिंग सात बार दे चुका है, लेकिन तीन बार धक्के भी मार चुका है इसके ऊपर। तो तीन धक्का अगर आप दरवाज़ा पे जोर जोर से मारते हो तो दरवाज़ा थोड़ा सा लूज हो जाता है। फिर चौथा धक्का आप मारे बिना गैप अप करके भी दरवाजे के अंदर घुस सकते हो। तो कल हो सकता है bank Nifty gap up opening भी दे दे, बी केयरफुल। लेकिन ये क्लोजिंग जब तक नहीं दे तब तक इसमें तेजी की पोजीशन कैरी नहीं करनी चाहिए। ठीक है, 375 के ऊपर अगर ये कल गैप अप होता है या इस लाइन के ऊपर ट्रेड करे तो आपका पहला टारगेट होगा ये जो गैप था पैंतीस पाँच सौ पैंतीस, पैंतीस पाँच सौ पैंतीस पहला टारगेट। मगर मुझे लगता है इसको क्रॉस करेगा और मार्केट एक बार किसी भी तरीके से इस लेवल पे आएगा जो कि लगभग छत्तीस हज़ार है। ठीक है, यहाँ कहीं आपको शॉर्ट मारना चाहिए इसको। तो ये ओवरऑल मेरा एनालिसिस है, पसंद आए तो ठीक है। अब कल के लिए मेरा पर्सनली व्यू है कि शायद हम कल पहला हाफ तेज रखेंगे और दो बज के पचास मिनट के बाद शायद एक आखिरी के चालीस मिनट में एक गिरावट अच्छी खासी आएगी। ये मेरा पर्सनल व्यू है, आप किसी भी अच्छे एडवाइज़र से पूछ के करिए। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय।